नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में, जिसमें आज की वीडियो में हम बात करेंगे best 125 cc motorcycle in India. इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करने वाले। तो यहाँ पर आज की वीडियो में आपको थोड़ा सा ओवर प्राइस्ड मोटरसाइकिल भी देखने को मिलेगा, फुली फेयर्ड मोटरसाइकिल भी देखने को मिलेंगे। माइलेज वगैरह अगर आप मतलब आपकी पहली प्रायोरिटी है तो वो भी देखा जाए तो इसमें आपको देखने को मिलेगा इस वीडियो में। फीचर अगर आपको अच्छे चाहिए तगड़े, वो भी आपको देखने को मिलेगा। लुक्स के मामले में भी अगर आपको अच्छा मोटरसाइकिल चाहिए 125 सीसी कैटेगरी में, वो भी आपको देखने को मिलेगा, फीचर वगैरह सारी चीज़ें। एंड अगर आप एक कम्यूटर ढूंढ रहे हो डेली यूज़ के लिए, सारी चीज़ें मतलब आज की वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ऐसे कुल मिला के नाइन मोटरसाइकिल आपको इंडियन मार्केट में अभी हाल फिलहाल में देखने को मिल जाते हैं, जिसके बारे में आगे वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो यहाँ पर देखा जाए तो वीडियो मतलब इस वीडियो में मैंने जितनी भी मोटरसाइकिल यहाँ पर रखी हुई है, ये यहाँ पर देखा जाए तो ऐसा नहीं है कि फर्स्ट पोजीशन पर है, सेकंड पोजीशन पर नहीं रहनी चाहिए, ऐसा वैसा करके आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं। तो इसका मैंने एक सॉल्यूशन निकाला है। सबसे जो कम प्राइस वाली मोटरसाइकिल है उससे शुरुआत करेंगे और सबसे ज़्यादा प्राइस वाली मोटरसाइकिल रहेगी वो लास्ट में रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे कम प्राइस वाली 125 सीसी मोटरसाइकिल से। तो पहले नंबर पर आ जाती है सुपर स्प्लेंडर, जो कि हीरो की तरफ से आती है। अब इसकी जो प्राइस है उसके बारे में बात करें तो इसकी जो प्राइस है वो स्टार्ट होती है एटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ से ninety three thousand rupees on road Raipur. देखा जाए तो इसमें दो वेरिएंट आ जाते हैं, जिसमें आपको सिंगल डिस्क फ्रंट में नज़र आ जाती है और अगर आप चाहो तो दोनों साइड में यानी फ्रंट और रियर दोनों में ड्रम ब्रेक वाला वेरिएंट भी ले सकते हो। तो इसमें दो वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। इंजन की यहाँ पर बात की जाए तो इसमें 124.7 सीसी का single cylinder four stroke air cooled motor मिलता है। पावर इसमें 10.72 बीएचपी की मिल जाएगी और टॉर्क इसमें 10.6 एनएम का मिल जाता है। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आता है। माइलेज यहाँ पर देखा जाए तो 50 टू 55 के एम तक की उम्मीद कर सकते हो। 12 लीटर की इसमें फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। अब इसके जो इलेक्ट्रॉनिक्स है उसके बारे में बात करते हैं तो हेडलैम्प इसमें देखा जाता है आपको multi reflector setup, tail lamp भी इसमें देखा जाए तो बल्ब टाइप, इंडिकेटर सारे जगह आपको बल्ब टाइप नज़र आने वाला है, यानी हेलोजन सेटअप है। मीटर यहाँ पर देखा जाए तो आपको एनालॉग सेटअप में देखने को मिल जाता है, लेकिन अभी देखा जाए तो हाल फिलहाल मैंने वीडियोस में देखा तो इसमें सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी देखने को मिल जा रहा है। वो मतलब जब आएगी तो उसके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा, टेंशन मत लो। बढ़ते दूसरे नंबर की मोटरसाइकिल की ओर, तो दूसरे नंबर पर आती है होंडा की शाइन 125। शाइन 125 देखा जाए तो काफ़ी मतलब बेसिक सा लुक के साथ में आती है, लेकिन ये देखा जाए तो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है इसी की वजह से, क्योंकि 125 सीसी कैटेगरी में अगर आप देखोगे तो लास्ट टाइम मैंने अभी मतलब सेल्स रिपोर्ट वाली वीडियो बनाई थी तो शाइन 125 और sp 125 सबसे टॉप पर थी, मतलब सेल्स रिपोर्ट में करीब लाख यूनिट्स यार बेच डाले थे होंडा वालों ने। तो यहाँ पर ज़ाहिर सी बात है कि शाइन का क्रेज़ तो है इंडियन मार्केट में। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके प्राइस से। तो इसकी जो प्राइस है वो करीब है एटी नाइन थाउज़ेंड रुपीज़ से इसकी प्राइस स्टार्ट होती है नाइन्टी फोर थाउज़ेंड रुपीज़ मतलब जो टॉप एंड वेरिएंट रहेगा मतलब देखा जाए तो इसमें दो वेरिएंट आते हैं, डिस्क और ड्रम, दोनों का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब इंजन के बारे में यहाँ पर बात की जाए तो इसमें 124 सीसी का single cylinder four stroke air cooled motor मिल जाता है। पावर इसमें 10.59 बीएचपी की मिल जाएगी और टॉर्क इसमें 11 एनएम का मिल जाता है। माइलेज करीब आप इससे 50 टू 55 के एमपीएल तक की उम्मीद कर सकते हो अगर आप इसको तौर तरीके से चलाते हो तो। नागिन डांस वाले हो तो फिर कम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फाइव स्पीड का गियर बॉक्स इसमें भी देखने को मिल जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक्स की बात की जाए तो इसमें हेडलैम्प, टेल लैम्प, इंडिकेटर हर जगह आपको हेलोजन सेटअप नज़र आने वाला है। मीटर कंसोल की यहाँ पर बात की जाए तो इसमें पूरा सेटअप एनालॉग में रहने वाला है। 10.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इसमें देखने को मिल जाती है। थर्ड नंबर पर आती है हीरो की ग्लैमर 125। प्राइस की यहाँ पर बात की जाए तो 91,000 रुपीज़ से इसकी प्राइस स्टार्ट होती है। 95,000 रुपीज़ इसकी ऑन रोड रायपुर की प्राइस होने वाली है। ये जितनी भी मैं प्राइस बता रहा हूँ ये है ऑन रोड रायपुर की प्राइस है, तो आपकी सिटी और मेरी सिटी में प्राइस का डिफरेंस रहेगा। इंजन की यहाँ पर बात की जाए तो इंजन में इसमें आपको 124.72 सीसी का single cylinder four stroke air cooled motor मिल जाता है। पावर इसमें आपको 10.72 बीएचपी की मिल जाएगी और टॉर्क इसमें 10.6 एनएम का मिल जाता है। ये फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आने वाली है। माइलेज की यहाँ पर बात की जाए तो 50 टू 55 के एमपीएल तक की उम्मीद कर सकते हो। और यहाँ पर इसके इलेक्ट्रॉनिक्स की बात की जाए तो हेडलैम्प, टेल लैम्प, या आपको देखा जाए तो इसमें एलईडी में नज़र आ जाता है। इसका एक और वेरिएंट आता है जिसको एक्सटेक नाम दिया गया है। तो यहाँ पर हेडलैम्प और टेल लैम्प आपको एलईडी में नज़र आएगा, इंडिकेटर इसमें बल्ब टाइप में दिया जाता है। मतलब यहाँ पर देखा जाए तो सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी आता है, लेकिन यहाँ पर अभी एक्सटेक अगर आप लेते हो तो उसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है। फुली डिजिटल मतलब सेटअप के साथ में आएगा, एनालॉग बोल रहा था, तो फुली डिजिटल सेटअप देखने को मिल जाएगा इसके एक्सटेक में। और यहाँ पर देखा जाए तो आप चाहो तो इसमें डिस्क ब्रेक और ड्रम ब्रेक दोनों का मतलब इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है फ्रंट में। आप चाहो तो डिस्क वाला ऑप्शन भी ले सकते हो या फिर ड्रम वाला, तो वो आपकी चॉइस है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो 10 लीटर की इसमें फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट मोटरसाइकिल की ओर, तो नेक्स्ट मोटरसाइकिल है होंडा की एस पी 125। प्राइस से शुरुआत करते हैं। इसकी जो ऑन रोड रायपुर की प्राइस है वो करीब नाइन्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ से इसकी प्राइस स्टार्ट होती है। Ninety nine thousand rupees on road Raipur की इसकी प्राइस होने वाली है। इंजन की यहाँ पर बात की जाए तो सेम इंजन देखा जाए तो होंडा जो शाइन आती है उसका इंजन इसमें भी शेयर हुआ है। इंजन की यहाँ पर अपन बात कर लेते हैं तो इसमें मिलता है 125 सीसी का single cylinder four stroke air cooled motor. Power इसमें आपको 10.59 BHP की मिल जाएगी और टॉर्क इसमें 11 एनएम का मिल जाता है। ये फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आती है। माइलेज भी यहाँ पर देखा जाए तो दोनों मोटरसाइकिल का सेम रहने वाला है। 50 टू 55 के एमपीएल तक की उम्मीद कर सकते हो। यहाँ पर इसके इलेक्ट्रॉनिक्स की बात की जाए तो हेडलैम्प में आपको एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है और टेल लैम्प यहाँ पर आपको बल्ब टाइप और इंडिकेटर भी यहाँ पर आपको बल्ब टाइप में नज़र आने वाला है। मीटर कंसोल यहाँ पर देखा जाए तो आपको फुली डिजिटल सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसमें गियर पोजीशन इंडिकेटर, आरपीएम वगैरह सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। ये भी देखा जाए तो दो वेरिएंट के साथ में आती है, जिसमें डिस्क और ड्रम दोनों का ऑप्शन मिल जाता है, यानी फ्रंट में 11 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाएगी आपको इस मोटरसाइकिल में। पाँचवें नंबर की मोटरसाइकिल की ओर बढ़ें तो पाँचवें नंबर पर आती है बजाज की पल्सर 125। प्राइस से शुरुआत करते हैं। इसकी जो प्राइस है वो करीब 94,500 रुपीज़ से इसकी प्राइस स्टार्ट होती है, one lakh two thousand rupees on road Raipur. Engine की यहाँ पर बात की जाए तो इसमें मिलता है 124.4 सीसी का single cylinder four stroke air cooled motor. Power इसमें यहाँ पर देखा जाए तो 11.64 बीएचपी की मिल जाएगी और टॉर्क इसमें 10.8 एनएम का मिल जाता है। ये भी देखा जाए तो फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ में आती है। माइलेज यहाँ पर देखा जाए तो थोड़ा सा इसका कम होने वाला है, 45 टू 50 के एम पी एल तक की माइलेज उम्मीद आप कर सकते हो। पल्सर है, जाहिर सी बात है, तो मतलब पल्सर जब नाम ही आ जाता है ना तो लोगों को, लोगों की ना मतलब फीलिंग जाग जाती है थोड़ा सा उड़ा के चलाने की। तो यहाँ पर माइलेज थोड़ा सा कम रहने वाला है। यहाँ पर देखा जाए तो आपको काफ़ी ज़्यादा वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं, जिसमें नियॉन एडिशन हो गया, सिंगल सीट ड्रम वाली मॉडल और स्प्लिट सीट का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो ये सारे वेरिएंट रहने वाले हैं। और यहाँ पर इसके इलेक्ट्रॉनिक्स की बात की जाए तो हेडलैम्प इंडिकेटर बल्ब टाइप में नज़र आएगा। टेल लैम्प यहाँ पर देखा जाए तो स्प्लिट एलईडी में नज़र आ जाती है। और यहाँ पर मीटर कंसोल की बात की जाए तो ये देखा जाए तो पल्सर की जो 150, 220 वगैरह आती है, सेम देखा जाए तो सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसमें आरपीएम, स्पीड मीटर, फ्यूल मीटर, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो 11.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। छठवें नंबर पर आती है टीवीएस की हाल फिलहाल में लॉन्च हुई raider 125। इस मोटरसाइकिल में मुझे देखा जाए तो एक चीज़ डिसअपॉइंटिंग लगी, वो ये है कि इसमें किक को हटा दिया गया, क्योंकि देखा जाए तो किक होना चाहिए था, बट कोई दिक्कत नहीं यार, गियर वाली गाड़ी है तो अपन धक्का मार के स्टार्ट तो कर ही सकते हैं। प्राइस से शुरुआत करते हैं। इसकी जो प्राइस स्टार्ट होती है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट होगी, one lakh four thousand rupees on road Raipur. यहाँ पर देखा जाए तो इसमें भी आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे, डिस्क ब्रेक और ड्रम ब्रेक दोनों का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा इसके फ्रंट में। इंजन की यहाँ पर बात की जाए तो इसमें मिलता है 124.8 सीसी का single cylinder four stroke air cooled motor. Power यहाँ पर देखा जाए तो 11.2 बीएचपी की मिल जाएगी और टॉर्क भी देखा जाए तो 11.2 एन का मिल जाता है। ये five speed manual gear box के साथ में आ जाती है। माइलेज यहाँ पर देखा जाए तो 50 टू 55 के एम तक की उम्मीद कर सकते हो। ये देखा जाए तो इंडिया की पहली 125 सीसी मोटरसाइकिल है जिसमें आपको भर भर कर फीचर देखने को मिल जाता है, जिसमें riding modes आ जाते हैं। कलरफुल देखा जाए तो यहाँ पर आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है। एक और ऑप्शन आता है जिसमें आप ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाले इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी आप अपनी बाइक में इंस्टॉल करा सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको अलग से पे करना पड़ता है। यहाँ पर लुक्स एंड डिज़ाइन के मामले में देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव लुकिंग बाइक देखने को मिल जाती है। अगर आप एक मोटरसाइकिल देख रहे हो जिसमें आपको लुक एंड डिज़ाइन काफ़ी अच्छा दे, देखने में लगे, माइलेज अच्छा मिल जाए और फीचर वगैरह भी अगर आप चाहते हो तो raider 125 काफ़ी अच्छा पैकेज बन जाता है। स्प्लिट सीट भी आ जाती है। हेडलैम्प यहाँ पर देखा जाए तो किसी रोबोटिक फेस जैसा डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। स्पेशली अगर आप इसका येलो कलर देखते हो ना तो येलो कलर आपको बम्बल बी की याद दिला देता है। इलेक्ट्रॉनिक्स की बात की जाए तो हेडलैम्प में आपको यहाँ पर एलईडी नज़र आएगा, टेल लैम्प में भी आपको एलईडी नज़र आएगा। इंडिकेटर यहाँ पर देखा जाए तो बल्ब टाइप में दिया गया है। मीटर कंसोल देखा जाए तो इस मोटरसाइकिल का काफ़ी हाईलाइटेड पार्ट है, because 125 cc category में पहली बार किसी मोटरसाइकिल में आपको देखा जाए तो मतलब कलरफुल डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा ओवरऑल पैकेज बन जाता है। बाकी एक चीज़ यहाँ पर वही मतलब स्टार्टिंग में बताया, किक नहीं है भैया, किक दे देते तो क्या जाता टीवीएस वालों का। सातवें नंबर की मोटरसाइकिल की ओर बढ़े तो सातवें नंबर पर आती है बजाज की पल्सर एन एस 125। प्राइस की यहाँ पर बात की जाए तो प्राइस इसकी है one lakh sixteen thousand rupees on road Raipur. Variant यहाँ पर देखा जाए तो कोई भी वेरिएंट नहीं है ऐसा कि मतलब फ्रंट में ड्रम ब्रेक आ जाएगा, डिस्क ब्रेक आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये देखा जाए तो सिर्फ एक, एक स्टैंडर्ड मॉडल है जिसमें आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाता है। इंजन की यहाँ पर बात की जाए तो इसमें 124.45 सीसी का single cylinder four stroke air cooled motor मिल जाता है। पावर इसमें करीब आपको 11.6 बीएचपी की मिल जाएगी और टॉर्क इसमें 11 एनएम का मिल जाता है। ये भी देखा जाए तो five speed gear box setup के साथ में आती है। माइलेज यहाँ पर देखा जाए तो कम इसलिए है क्योंकि नाम आ गया भैया पल्सर एन एस वन ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर लोग तो भैया इसको मतलब तौर तरीके से तो चलाएंगे नहीं, चलाएंगे भैया अच्छे से उड़ा के नागिन डांस करके, तो माइलेज हो सकता है और भी कम हो जाए। इसके इलेक्ट्रॉनिक्स की बात की जाए तो हेडलैम्प में आपको यहाँ पर हेलोजन सेटअप, इंडिकेटर में आपको हेलोजन सेटअप और टेल लैंप यहाँ पर देखा जाए तो स्प्लिट एलईडी में नज़र आ जाती है। ये देखा जाए तो मतलब एन एस का सबसे, जो एन एस टू हंड्रेड है उसका बेबी वर्जन है, सबसे छोटा वर्जन एन एस वन ट्वेंटी फाइव, जो कि अभी हाल ही फिलहाल में देखा जाए तो इंडियन मार्केट में इसको इंट्रोड्यूस किया गया है। मीटर कंसोल की यहाँ पर बात की जाए तो मीटर कंसोल यहाँ पर आपको सेमी डिजिटल में नजर आएगा, सेम एज इट इज़ होने वाला है एन एस टू हंड्रेड जैसा, बस यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें थोड़ा सा खसका दी जाती है। लाइटिंग वगैरह देखा जाए तो एन एस टू हंड्रेड में ब्लू आती है तो इसमें ऑरेंज वगैरह देखने को मिलेगा। एनालॉग सेटअप में आ जाता है आपको मतलब आर पी एम गेज, और डिजिटल साइड में देखा जाए तो स्पीड मीटर आ जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो इसमें 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है।
एट्थ नंबर पर आती है KTM की ड्यूक 125। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि थोड़े से ओवर प्राइज्ड मोटरसाइकिल भी यहाँ पर होंगे। तो एन एस वन ट्वेंटी फाइव देखा जाए तो मतलब एक लाख सोलह हज़ार रुपये की थी। अब यहाँ पर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा प्राइस डिफरेंस होने वाला है। ड्यूक 125 की हाल फिलहाल की जो ऑन रोड प्राइस है वो करीब one lakh ninety seven thousand rupees है। ऑन रोड रायपुर की ये प्राइस है। तो ये देखा जाए तो 125 सीसी की ओवर प्राइज्ड मोटर साइकिल है। इंजन की यहाँ पर बात की जाए तो उसमें मिलता है one twenty four point seven one CC का single cylinder four stroke liquid cooled F I motor मिल जाता है। पावर इसमें करीब आपको 14.3 बीएचपी की मिल जाएगी और टॉर्क इसमें 12 एनएम का मिल जाता है। ये भी देखा जाए तो six speed gear box setup के साथ में आती है। ये देखा जाए तो मतलब पहली गाड़ी है, मतलब हमारे मतलब लिस्ट की पहली गाड़ी है जिसमें आपको सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स और लिक्विड कूल इंजन देखने को मिल जाता है। माइलेज ऑब्वियस सी बात है इस मोटरसाइकिल की बहुत ही कम है औरों के मुकाबले। फोर्टी के एम पी एल तक की माइलेज की उम्मीद आप इससे कर सकते हो। इलेक्ट्रॉनिक्स की बात की जाए तो हेडलैम्प हेलोजन सेटअप के साथ में आ जाता है, एलईडी डीआरएल इसमें आपको नज़र आ जाता है। इंडिकेटर और टेल लैम्प यहाँ पर एलईडी में आपको नज़र आ जाती है। मीटर कंसोल की यहाँ पर बात की जाए तो मीटर कंसोल इसमें आपको देखा जाए तो फुली डिजिटल सेटअप देखने को मिल जाता है। फ्यूल टैंक इसमें आपको 13.5 लीटर की देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर देखा जाए तो नेक्स्ट मोटरसाइकिल है, सबसे ज़्यादा ओवर प्राइज्ड मोटरसाइकिल है 125 सीसी कैटेगरी में, और वो है KTM की आर सी 125। अभी हाल फिलहाल की मतलब ताज़ा तरीन खबरें ये हैं कि अभी इसका जो नया वर्जन है मतलब सेकेंड जनरेशन, वो भी इंडियन मार्केट में आने वाला है। उसकी प्राइस तो अभी मुझे नहीं पता, लेकिन इसकी जो पहले वाली जो फर्स्ट जनरेशन है उसकी प्राइस बता दूं तो ये करीब आपको two lakh seven thousand rupees की पड़ जाती है ऑन रोड रायपुर, मतलब दो लाख सात हज़ार रुपये की एक सौ पच्चीस सीसी की मोटरसाइकिल। भाई साहब मतलब ओवर प्राइस तो बहुत ही ज़्यादा है। इंजन की यहाँ पर बात की जाए तो सेम इंजन है ड्यूक 125 जैसा। इसमें भी आपको 124.71 सीसी का single cylinder four stroke liquid cool motor मिल जाता है। पावर इसमें आपको 14.3 बीएचपी की और टॉर्क इसमें 12 एनएम का मिल जाएगा। सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स सेटअप आपको मिल जाता है। माइलेज 40 के एमपीएल तक की इतनी ही रहने वाली है। इलेक्ट्रॉनिक्स में यहाँ पर देखा जाए तो प्रोजेक्टर हेलोजन सेटअप नज़र आ जाता है। इसके हेडलैम्प में एलईडी देखा जाए तो आपको इंडिकेटर नज़र आएगा। टेल लैम्प भी इसमें आपको एलईडी में नज़र आने वाला है। मीटर कंसोल देखा जाए तो फुली डिजिटल सेटअप के साथ में आ जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो 9.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इसमें भी देखने को मिल जाती है। तो ये थी 125 सीसी मोटरसाइकिल की एक छोटा सा क्विक रिव्यू। बाकी इन सभी मोटरसाइकिलों में से आपको कौन सी मोटरसाइकिल पसंद आई आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। और आप हमें इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हो। आईडीज यहाँ पे फ्लैश हो रही है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। सो गाइस मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए be attentive, be smart, always wear helmet, ride safe. जय हिंद, बाय बाय दोस्तों।